Hello student, good morning, good evening, good afternoon, जो भी देख रहे हैं उसके उसके हिसाब से। आज हम एक contract account के अंदर एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है एक्सक्लेनेशन क्लॉज, और उससे रिलेटेड एक हम प्रैक्टिकल अप्रोच भी देखेंगे। एक्सक्लेनेशन क्लॉज क्या होता है सबसे पहले तो हम ये समझेंगे। <laughs> तो आज हम contract account के अंदर कॉस्ट contract account में एक हम देखेंगे कि what is the meaning of exclamation clause. तो देखो, कई बार क्या होता है, जब हम कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो कॉन्ट्रैक्ट करते टाइम पे रेट मटेरियल का, लेबर का कुछ और होता है, और कॉन्ट्रैक्ट एक साल दो साल चलता है तो उस टाइम पे मटेरियल लेबर का रेट अलग हो जाता है। तो जिससे क्या होता है कि कॉन्ट्रैक्टर को नुकसान होने लगता है। तो इस नुकसान को भरपाई करने के लिए ये क्लॉज बनाया गया। हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लेते हैं कि ये हमारा एक कॉन्ट्रैक्टर है। आप बस ध्यान से समझना है, नोटिंग बिल्कुल मत करना अभी। ये कॉन्ट्रैक्टर है। अब भाई कॉन्ट्रैक्टर होता कौन है ये तो आपको अच्छे से पता है, जो कि ठेकेदारी लेता है। और एक ये मैंने बना दिया कॉन्ट्रैक्टी, ये बना दिया मैंने कॉन्ट्रैक्टी। इन दोनों के बीच में जो डॉक्यूमेंट है, एक साइन होना है जिसे कॉन्ट्रैक्ट साइन करेगा। कॉन्ट्रैक्टर ने बोला जी मैं आपका काम, और ये जो बात मैं कर रहा हूं ये सपोज करो 2015 का। कॉन्ट्रैक्टर ने बोला मैं आपके लिए बिल्डिंग बनाऊंगा। एक कॉन्ट्रैक्टी का काम करना है बिल्डिंग बनाना है, और कॉन्ट्रैक्टर ने 50 लाख रुपए का कॉन्ट्रैक्ट लिया। और कॉन्ट्रैक्टर ने बोला जी आपका बिल्डिंग जो है वो मैं बना के दिखा दूंगा और ये बिल्डिंग कुछ टाइम में बन जाएगा। कॉन्ट्रैक्टर ने बोला कि कितने टाइम में, इसने बोला लगभग लगभग 3 ईयर लगेगा, यानी आपको ये 2018 तक मैं हैंडओवर कर दूंगा, एक दो महीने ऊपर नीचे हो सकता है। तो कॉन्ट्रैक्टर ने बोला सर ये 50 लाख का जो कॉन्ट्रैक्ट है ये तो मैं आज के वैल्यू के हिसाब से बता रहा हूं। देखो आज जो लेबर इस कॉन्ट्रैक्ट बिल्डिंग को बनाने में आज जो लेबर काम करेगा उस लेबर की सैलरी है 500 रुपए, जो मिस्त्री काम करेगा वो लेता है सात सौ रुपए, सीमेंट है वो है तीन सौ रुपए का, इसके बाद ब्रिक्स हो गए और बहुत सारी इंफॉर्मेशन है। लेकिन अगले साल शायद ये लेबर ये 500 में ना करे मेरे पास काम, नेक्स्ट ईयर वो 600 मांगे, और उससे भी अगले साल शायद ये 700 मांगे। मिस्त्री मेरे से 700 की जगह पे 900 मांगने लग जाए, मटेरियल 300 की जगह पे 500 हो जाए सीमेंट। तो सर यहाँ से यहाँ तक के जर्नी में जब आपका मकान बनाएँगे तो एक दिन में अगर बन जाता तो हम तो आज के हिसाब से कॉन्ट्रैक्ट बना रहे हैं, लेकिन जो इन ड्यूरेशन में 2015 से 2018 के बीच में जो हमारे प्राइस हाइक होंगे उसका क्या? तो एक काम करते हैं, कॉन्ट्रैक्टर कहता है कि हम जो कॉन्ट्रैक्ट अभी कर रहे हैं आपस में, इस कॉन्ट्रैक्ट में ही एक लाइन लिख देता हूँ मैं, हमारा कॉन्ट्रैक्ट प्राइस है 50 लाख का, और in case hiking of material, hiking price of wages, अगर कुछ इंक्रीज होता है उस सिचुएशन में हम आपसे सारा नहीं लेंगे, कुछ भी कंडीशन हो सकता है, इंक्रीज हो जाए तो मैं 20% ले लूँगा इंक्रीज प्राइस का। मतलब जैसे आज 100 रुपए का सामान है, कल 120 रुपए का हो जाएगा, तो इंक्रीज कितने का हुआ बताओ? 20 रुपए का हुआ ना इंक्रीज, तो 20 रुपए का 20% कितना हो गया हमारा, 4 रुपए लेगा एक्स्ट्रा ये। तो कुछ भी इसके अंदर हम लिख देंगे कि अगर इन केस प्राइस बढ़ जाए तो जितना बढ़ेगा उसका 20% ले लूँगा, या अगर 5-7% बढ़ जाए तो कोई दिक्कत नहीं, वो तो हम देख लेंगे, लेकिन अगर 10% से ऊपर बढ़ जाता है तब तो भैया आपको देना पड़ेगा। तो इन दोनों के बीच में जो डील हुआ, तो जो ये मैं बातें लिख रहा हूँ ना, इसको बोलते हैं एक्सक्लेमेशन क्लॉज। क्लॉज का मतलब एक मैंने प्रोविजन डाल दिया कॉन्ट्रैक्ट में कि जो हमारा काम हो रहा है उस काम के अंदर अगर कोई प्राइस हाइक होता है कुछ टाइम बाद आपके कॉन्ट्रैक्ट में, तो उसके हिसाब से 50 लाख नहीं रहेगा प्राइस, प्राइस 50 लाख से कहीं ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा। तो एक्सक्लेमेशन क्लॉज आपका थ्योरी भी आता है कई बार बीकॉम के अंदर एग्जाम में कि what do you mean by the exclamation clause. तो एक्सक्लेमेशन क्लॉज वो क्लॉज है जब कॉन्ट्रैक्टर और कॉन्ट्रैक्टी एंटर करते हैं कॉन्ट्रैक्ट में और उसके अंदर एक ऐसा पॉइंट लिख देते हैं कि अगर इन फ्यूचर में हमारे मटेरियल, वेजेस या फिर ओवरहेड के अगर इंक्रीज होगा तो उसके अकॉर्डिंग हमारा कॉन्ट्रैक्ट प्राइस जो आज की डेट पे डिसाइडेड है वो नहीं रहेगा, वो भी इंक्रीज कर दिया जाएगा।
समझ में आया आपको? इसको बोलते हैं एक्सक्लेमेशन क्लॉज। तो हम एक प्रैक्टिकल अप्रोच भी करेंगे, आपके बुक में क्वेश्चन भी है, तो एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे तो और क्लियर होगा हमें कि किस तरीके से किया जाए। तो हमारे एग्जाम में क्वेश्चन अभी तो, अ, आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, उसकी तो बात की बात करेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। पहले सबसे पहले आप बताओ क्या एक्सक्लेमेशन क्लॉज समझ में आया नहीं आया? अगर नहीं आया तो एक बार मैं फिर रिपीट कर देता हूं। एक्सक्लेमेशन क्लॉज वो क्लॉज है जब कॉन्ट्रैक्टी और कॉन्ट्रैक्टर जब एग्रीमेंट करते हैं तो उसमें एक ऐसा पॉइंट डाल देते हैं कि अगर इन फ्यूचर में हमारे मटेरियल का, वेजेस का, ओवरहेड का प्राइस बढ़ेगा तो मेरा कॉन्ट्रैक्ट भी बढ़ जाएगा according to terms and condition. इसी को एक्सक्लेमेशन क्लॉज बोलते हैं। क्लियर? चलो फिर हम एक क्वेश्चन प्रैक्टिकल ट्राई करते हैं आपके बुक से। आपके बुक में, आ, क्वेश्चन नंबर है 7.8, <coughs> निकाल लेना, जितने भी बच्चे हैं सारे 7.8 निकालो। 7.8 में क्या कहता है, डीलक्स लिमिटेड। हम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम करेंगे, बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। डीलक्स लिमिटेड अंडर टू का कॉन्ट्रैक्ट रुपीज 5 लाख। डीलक्स लिमिटेड ने एक कॉन्ट्रैक्ट लिया, कितने रुपए का लिया जी? 5 लाख रुपए का लिया। तो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट प्राइस दे रहे हैं आपको 5 लाख रुपए का कॉन्ट्रैक्ट प्राइस। कितने रुपए का है? 5 लाख का। समझ में आया? सभी बच्चे बोर्ड पे ध्यान देना। डीलक्स लिमिटेड ने कॉन्ट्रैक्ट प्राइस दे दिया 5 लाख का। 1 जुलाई 2006 को हुआ है, 30 जून तक चलेगा, पूरे साल भर का कॉन्ट्रैक्ट है जी ये तो। आगे कहता है when the when contract were close, जब कॉन्ट्रैक्ट क्लोज होगा the following detail was the contract. Material purchase 1 lakh रुपए का, यानी लास्ट में लास्ट लास्ट तक हमारा मटेरियल कितने का गया, 1 लाख का कहता है। तो आप मुझे जवाब देना कि मटेरियल 2 में आएगा बाय में? ऑब्वियस है 2 में, हमने कॉन्ट्रैक्ट नॉर्मल तो किया हुआ ही है। वेजेस पेड 45,000, बिल्कुल सिंपल है। जनरल एक्सपेंस 10,000, जनरल एक्सपेंस के बाद आगे देखिए तो कहता है कि आपका प्लांट परचेज है 50,000 का, कोई दिक्कत नहीं जी, प्लांट परचेज 50,000, समझ में आ रहा है। इसके बाद नेक्स्ट क्या गिवन है आपको, मटेरियल इन हैंड। बताओ कहाँ जाएगा ये material in hand, closing by side में। तो बाय साइड में लिखा मैंने क्लोजिंग मटेरियल और हमें कितना गिवन है बताओ? हमारे पास गिवन है मटेरियल इन हैंड पच्चीस हजार। इसके बाद बोलता है ये wages accrued, wages accrued payable outstanding, सबका मतलब एक ही है कि अभी वेजेस हमने पेमेंट नहीं किया तो ऐड हो जाएगा आउटस्टैंडिंग वेजेस। और आउटस्टैंडिंग वेजेस कितना दे रखा है आपको, अमाउंट दे रखा है बताओ पाँच हजार रुपए। बड़ा ही सिंपल है। इसके बाद क्वेश्चन में देता है वर्क सर्टिफाइड, तो वर्क सर्टिफाइड यहां आ जाएगा बाय साइड में डब्ल्यू I P. W I P में क्या लिखेंगे, वर्क सर्टिफाइड। वर्क सर्टिफाइड दे रखा है दो लाख रुपए। नोटिंग मत करना अभी। वर्क सर्टिफाइड के बाद कैश रिसीव है, अलग से लिख लेता हूं मैं। कैश रिसीव कितने अमाउंट का है हमारा, एक लाख पचास हजार का। वर्क अनसर्टिफाइड, तो वर्क नॉट सर्टिफाइड, थोड़े से शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं मैं। वर्क नॉट सर्टिफाइड पंद्रह हजार है। इसके बाद डेप्रीशिएशन ऑन प्लांट, कोई बात नहीं, डेप्रीशिएशन बताओ क्या करे, कहां, ना तो ये टू में आएगा ना ही बाय में आएगा। इसमें क्या करेंगे, प्लांट में से हम माइनस कर देंगे। तो प्लांट में से जब हम माइनस करेंगे तो प्लांट में से माइनस करने के बाद हमारा प्लांट बचेगा, प्लांट बचेगा पचास में से माइनस डेप्रिसिएशन बताओ पांच हजार, ये बच गया फोर्टी फाइव। अब ध्यान से देखना, यहां तक इंफॉर्मेशन सबको क्लियर है, किसी को कोई डाउट पूछ सकते हो, सिंपल पहले जैसा, ठीक है। आ, एक बात मैं बोलना चाहूंगा, जब आप वीडियो क्लास देखते हो या वर्चुअल क्लासेस देखते हो तो आपका माइंड बिल्कुल कंसंट्रेट होके बैठा करो। ये नहीं कि बातें कर रहे हैं कोई नहीं देख रहा तो फिर चल जाएगा। आपको बिल्कुल कंसंट्रेट करके यहाँ पे देखना चाहिए, तभी आपके अच्छे नंबर आएंगे। नहीं तो अगर आप इधर उधर ध्यान भटकाओगे तो वही कहानी पहले जैसा ही रहेगा, कोई क्लास में आना ना आना एक बराबर रहेगा। तो यहाँ ध्यान देना आपने। तो देखते हैं। <coughs> The above contract an exclamation clause which as follow, बोलता है कि जो ये कॉन्ट्रैक्ट है इसके अंदर एक्सक्लेमेशन लगाया गया। अब भाई एक्सक्लेमेशन क्या लगाया गया, कुछ ना कुछ पॉइंट्स मैंने बताया था ना, इसमें पॉइंट्स लिख देगा वो। अब बता रहा है कि इसके अंदर क्या एक्सक्लेमेशन है। कहता है in the event of price of material and rate of wages, कहता है जो हम दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है उसके अगर मटेरियल और वेजेस में more than 5% contract price will be increase, अगर 5% से ज्यादा बढ़ जाए, जैसे कि मान लो 100 रुपए का वेजेस था, अगर 105 होता है तो हमें कोई एतराज नहीं है, लेकिन अगर 106 हो जाए तो समस्या आएगी। तो कहता है यहाँ पे अंडरलाइन करना है, यहाँ पे 5% इंक्रीज प्राइस, अगर हमारा by more than increase 5%, more than के नीचे अंडरलाइन करो, 5% से ज्यादा बढ़ेगा तब इनके कॉन्ट्रैक्ट प्राइस बढ़ेंगे। Will be increase accordingly 25% of rise in the cost of material and wages beyond 5% each cases. Sir ये लाइन क्या कहता है, लाइन समझते हैं। इसका कहने का मतलब है, एक एग्जांपल लेते हैं। देखो सपोज करो हमारा मटेरियल है, हम दो तीन तरीके से देखेंगे। मटेरियल मान लो जब डील किया था हमने तो 100 रुपए का था, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट के एंड होते होते इसी मटेरियल की कीमत मान लो हो जाता है 120 रुपए। तो कॉन्ट्रैक्टर क्या कहता है, कॉन्ट्रैक्टर कहता है कि भाई कि जो आपका ये आज रेट है, अगर आपका ये प्राइस 105 हो जाए ना तो कोई दिक्कत नहीं है, 105 तक तो छोटी मोटी इंक्रीमेंट है, आपसे कोई नहीं लेना ना देना, हम आपका काम खत्म कर देंगे। लेकिन अगर 105 से ज्यादा बढ़ गया ना तो भैया हम काम नहीं कर पाएँगे, हमें नुकसान हो जाएगा। कौन कहेगा ये? कॉन्ट्रैक्टर कहेगा। तो हमें कॉन्ट्रैक्ट प्राइस अकॉर्डिंगली इंक्रीज करना पड़ेगा। कॉन्ट्रैक्टर बोलता है भाई कितना करोगे, इसने बोला देखो 105 तक तो छोड़ दो, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, 4-5% का तो ऊपर नीचे होता ही होता है, आप भी जानते हो। मेरा कॉन्ट्रैक्ट 100 से 120 रुपए तक चला गया मटेरियल का प्राइस, तो 105 तक तो छोड़ ही दो, माइनस 120 कितने बढ़ गए ये भाई, ये बढ़ गया हमारा कितना बताओ, 15 रुपए। वैसे तो टोटल 120 बढ़ा है, लेकिन वो बोलता है 5 रुपए हटाओ बियॉन्ड द 5, तो टोटल कितने बढ़ गए हमारे, 15 रुपए। टोटल 20 और बियॉन्ड 5% 15 रुपए। बोलता है जो रेट अब बढ़ गया इसका मुझे 25% दे दो, यानी इसका 25% क्या होगा, तो जो भी हमारा इसका 25% निकल रहा है, जैसे मेरे वाले एग्जाम्पल के अंदर 3.75 अप्रॉक्स, वो क्या करो मुझे दे दो और मैं अपना कॉन्ट्रैक्ट प्राइस इंक्रीज करूँगा इससे। तो मुझे एक बात बताना है कि जब कॉन्ट्रैक्ट प्राइस इंक्रीज होगा तो किधर दिखाएगा, सेल बढ़ेगा इसका ना, तो बाय में दिखाएगा टू में, तो बाय में दिखा देगा। समझ में आई बात? फिर से एक बार लाइन में पढ़ देता हूं। लाइन में क्या लिखा है, In the event of material and rates and wages more than 5%, के अगर material wages rate more than 5% 105 से अबव गया तो प्राइस विल बी इंक्रीज, तो हमारा कॉन्ट्रैक्ट प्राइस जो दे रखा है वो भी बढ़ जाएगा, 5 लाख नहीं रहेगा, वो भी बढ़ जाएगा। कितना बढ़ेगा? 25% ऑफ, अंडरलाइन 25% ऑफ किसका? In the cost material wages beyond the 5%, जो 5% से ऊपर जाएगा उसका 25% लूंगा। तो 5% से ऊपर कितना है भाई? 15 ही है, उसका 25 नहीं आई। एक और एग्जांपल से समझते हैं, चलो अब वेजेस लिख देता हूं मैं, आपको बस समझने की कोशिश करना है। देखो मान लो वेजेस हम ऐसे समझते हैं, <coughs> वेजेस मान लेते हैं कि हमारा है 500 रुपए, या सिंपल एग्जांपल ले लो 1000 रुपए। बोला 5% बढ़ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वेजेस जो है वो इंक्रीज हो गया लगभग मान के चलते हैं 1500 रुपए। क्या कहता है कि इन केस अगर वेजेस या मटेरियल इंक्रीज बियॉन्ड 5%, तो भाई 5% से क्या ज्यादा बढ़ा है? चेक करो, बिल्कुल ये तो 50% बढ़ गया भाई। तो कितना ज्यादा बढ़ा है? 1000 से 1500 हो गया है, तो 5% से ज्यादा बढ़ा है। तो क्या कॉन्ट्रैक्ट प्राइस अब इंक्रीज होगा? बिल्कुल होगा। मेरा आ, तो कितना बढ़ा पहले हम देखते हैं, 1000 में अगर 5% बढ़ता तो इसका 5% 50 होता, यानी अगर मेरा कॉन्ट्रैक्ट प्राइस 1050 रुपए हो जाता तो कॉन्ट्रैक्टर और कॉन्ट्रैक्टी के बीच में कोई समस्या नहीं था। तब तो वो तो कह ही रहा है कि भाई हम कुछ नहीं लेंगे 5% तक, लेकिन 5% के ऊपर तो आपको देना पड़ेगा। तो अब मुझे बताना 5% बढ़ता तो कितना बढ़ता? 1050, उससे कितना ज्यादा बढ़ा बताओ? 1500। दोनों का डिफरेंस क्या हो गया? 450। यानी कॉन्ट्रैक्टर बोलता है भाई 450 रुपए बढ़ गए, तो मुझे ये पूरे 450 मत दो, इसका 25% दे दो। तो इसका 25% अगर हम निकाले तो क्या होगा बताओ? इसका 25% अगर निकाले तो ये आ गया हमारा एक सौ बारह रुपए पचास पैसे। यही तो मांग रहा है कॉन्ट्रैक्टर, यानी ये एक सौ बारह रुपए पचास पैसे मैं अपने कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट के बाई साइड में दिखा दूंगा। समझ में आई बात आपको? उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। बोर्ड पे ध्यान देना, जिसको समझ में नहीं आया एक बार दोबारा इसको रिमाइंड करके आप देख सकते हो। मैंने सिंपल वे में समझाने की कोशिश करी है। ये एक एग्जाम्पल था, बुक के अंदर जो क्वेश्चन है उसमें सेम पॉइंट्स बोला गया है लेकिन अमाउंट अलग है। अब मेरा एक डाउट है, यहाँ तक तो सिर्फ जो अभी हमने देखा है, जो ये लाइन पढ़ा है ना हमने कि इवेंट प्राइस मटेरियल, ये एडजस्टमेंट नहीं है, ये तो बता रहा है कि अगर हुआ तो ऐसे करना है। अब हुआ क्या अगली लाइन में, इट वाज फाउंड, पाया गया, ठीक है। It was found that since the date of signing, जब डेट साइन किया जा रहा था, the agreement price of the material and wages rate increase by 25%। मतलब भाई जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट लिया था और आज कॉन्ट्रैक्ट खत्म करते करते 25% बढ़ गया। लो 100 रुपए का लिया था तो 125 हो गया, यानी 5% नहीं बढ़ा, 25% बढ़ गया। The value of work certified does not take into the effect of the above clause. और जो वर्क सर्टिफाइड अनसर्टिफाइड है इसको इसमें मत इंक्लूड करो, ये सिर्फ मटेरियल और वेजेस पे ही चला लगाना है आपने। मेरा डाउट, जो ये 1 लाख रुपए है ये किस डेट का है, ये लास्ट का ही होगा। तो यहाँ पे ये 1 लाख रुपए बढ़ा हुआ प्राइस है या फिर बिना बढ़ा हुआ प्राइस है? बिल्कुल ये 25% ऐड करके प्राइस है और वेजेस भी 25% ऐड करके प्राइस है। अब देखना इसका सोल्यूशन कैसे करेंगे हम, बड़ा ही सिंपल है ये तो। मैं एक बार यहाँ पे बता देता हूँ कि मैं क्या करने वाला हूँ, एक एग्जाम्पल लेके वही एग्जाम्पल सेम फॉलो करना है हमें। अगर 100 रुपए से हमारा 125 हो गया है तो पहले तो हम इसके डिफरेंस में कितना बढ़ा, 25 रुपए बढ़ गया। हम 5 रुपए पहले, वो क्योंकि रिलैक्सेशन देता है, बोलता है 5 रुपए से ऊपर, तो 5 माइनस कर देते हैं इसमें से, तो अल्टीमेटली देखा जाए तो कितना इंक्रीमेंट लगा, 20 रुपए। अब हम 20 रुपए का 25% चार्ज करेंगे, वही मैंने अभी थोड़ी देर पहले समझाया था, ठीक है ना, रिपीट कर दिया। आगे देखें इसमें और क्या होगा। आगे कहता है क्वेश्चन में कंटिन्यू में, अब मुझे बताना कि मेरा मटेरियल जो 1 लाख है ये बढ़ा हुआ है, तो बढ़े हुए से हम सबसे पहले देखते हैं कि मटेरियल कितना यूज हुआ। मटेरियल यूज बताओ सर, मटेरियल यूज तो 1 लाख है, नहीं ध्यान से देखो 25,000 क्लोजिंग भी तो है, तो मटेरियल यूज है हमारा 75,000। समझ में आई ना बात, मटेरियल यूज कितना है 75,000। तो पहले मैं मटेरियल पे लूँगा, फिर मैं वेजेस पे अलग-अलग, फिर दोनों को एक साथ करके देखेंगे, ठीक है। यानी 75,000 जो हमारा इस कॉन्ट्रैक्ट में मटेरियल यूज हुआ जो 25% बढ़ा हुआ है, तो हमें निकालना क्या है इसके अंदर से कि कितना पार्ट इंक्रीमेंट लगा हुआ है, <coughs> बढ़ा हुआ है। तो आपका बिफोर इंक्रीमेंट प्राइस बता सकते हो क्या, बिफोर इंक्रीमेंट प्राइस बताओ कौन बताएगा सबसे पहले? बहुत सिंपल, 75,000 मल्टीप्लाई, ये 25% जुड़ा हुआ है तो 125 और बिफोर मल्टी, आ, क्या होगा 100। चलिए करके देखते हैं, करके देखते हैं क्या आया। ये आया हमारा 60,000, यानी रिजल्ट इज 60,000। इसका मतलब जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट लिया था उस दिन 60,000 था मटेरियल, लेकिन जब कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने लगा तो उस मटेरियल का प्राइस कितना हो गया 75। तो उसने बोला क्या था कि 5% तक तो छोड़ो, बाकी 5 से जितना बढ़ेगा उसका 25% दे दो। तो चलो जितना रिलैक्सेशन देगा हमारा 5%, तो 5% ऑफ मटेरियल 60,000 का 5% बताओ, 60,000 का 5% 3,000। समझ में आ रही है बात? 3,000 तक बोलता है छोड़ दो। सिंपल सा लॉजिक है ना। देखो आप, मेरा मटेरियल यूज हुआ 75,000, अब मुझे जानना है कि पहले कितने का था अब कितने का था, तो पहले था 60 का और यूज अब रेट हो गया कितने का, 75 का। तो जो भी प्राइस इंक्रीमेंट हुआ 5% तक तो हम दोनों आपस में बियर करेंगे, तो 5% को छोड़ दो आप, 5% को मत लो, तो 5% 3,000, तो 3,000 को हमने क्या करा, छोड़ दिया। अब 3,000 के अलावा जितना भी बढ़ गया उसका मैं कितने परसेंट ले लूंगा, 25% अपने कॉन्ट्रैक्ट। जैसे दोबारा देखो 75 का था, पहले था हमारा, यही देखते हैं, पहले था हमारा 60,000 का, पहले था 60,000, अब हो गया 75। 5% तक तो कुछ नहीं बोलेगा, तो 5% कितना होता है हमारा 3,000, 5% यानी 63,000 रुपए अगर होता इसका तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं था। अब 63 से कितना बढ़ गया ये चेक करो, ये लेना है मुझे उससे, 5% तक तो छोड़ दो। सिंपल, कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर 20% ले लें, बिल्कुल ले सकते हो 20% भाई। मैं इसके बीच का डिफरेंस कितना आया देखो, डिफरेंस कितना है, डिफरेंस आ गया हमारा कितना बताओ, 12,000। क्या ये सारा 12,000 उससे वसूल लूंगा? नहीं, क्वेश्चन में यही तो बोलता है। देखो लाइन देखना आप कि जितना प्राइस बढ़ेगा 5% के बाद उसका 25% लूंगा, तो हमें इसका 25% चाहिए। तो बताओ इसका 25% क्या आएगा, बताओ, 4,000 या 3,000? 3,000।
आप मिक्स मत कर देना इस तीन हजार उस तीन हजार को, ठीक है। समझ में आया क्या ये कैसे करना है नहीं करना? ये किस पे लगा है? मटेरियल पे। चलो वेजेस पे बताओ सर। वेजेस पे बड़ा ही सिंपल है। वेजेस पहले कितना था और बाद में कितना था ये कैलकुलेट करो। तो अभी तो वेजेस कितने का है? पचास का। बिफोर वाला देखो हम निकाल देते हैं। बिफोर वाला बताओ कैसे निकालेंगे? पचास हजार मल्टीप्लाई कितने परसेंट बढ़ गया है? पच्चीस, तो पच-, सौ चाहिए हमें एक्चुअल, सौ डिवाइडेड बाय एक सौ पच्चीस, क्योंकि इसमें जुड़ा हुआ है ना पच्चीस परसेंट। तो जी वेजेस तो आ गया, कितना आ गया, कितना आ गया देखते हैं, निकालो चालीस हजार। अब मुझे बताना आप टाइम लाइन पे मैं ले रहा हूं इसे, ये लो जी, पहले था चालीस का जब कॉन्ट्रैक्ट किया, अब हो गया पचास का। पांच परसेंट तक रिलैक्सेशन है, तो पांच परसेंट पहले जोड़ लो इसका, पांच परसेंट दो हजार होता है, यानी बयालीस हजार रुपए तक हमें समस्या नहीं है जी। बयालीस से जितना भी ज्यादा है इसका पांच परसेंट तक तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, उसके बाद वाले हिस्से का पच्चीस परसेंट लेंगे। तो बयालीस हजार जितना भी आया उसके बाद का हिस्सा देखा जाए तो हमारा डिफरेंस क्या आ रहा है? आठ हजार। क्या मैं पूरा आठ हजार चार्ज कर लूं कॉन्ट्रैक्टी से? नहीं, आठ हजार का भी मैं बोलता हूं जितना बढ़ेगा उसका सिर्फ पच्चीस परसेंट, जो कि कितना आ रहा है दो हजार। तो आप देखो मटेरियल का मैं तीन हजार लूंगा और वेजेस का कितना लूंगा मैं दो हजार। तो मैं यहां दिखा दूंगा बाय एक्सक्लेनेशन क्लॉज से कॉन्ट्रैक्ट प्राइस इंक्रीज हो गया, कॉन्ट्रैक्ट प्राइस कितने से? तीन और दो पांच हजार। आई बात समझ में आपको? नहीं आया? चलो एक बार और कर लेते हैं इसको, अगर नहीं आया तो एक बार और देखते हैं। आना पांच हजार है, एक बार और देख लेते हैं। पहले मैं समस्या सॉल्व कर रहा हूं मटेरियल का दूसरे तरीके से, ठीक है। यूज मटेरियल 75,000, बिफोर यूज कितना है? 75 इंटू में 100 डिवाइडेड बाय 125 यानी 60,000। कितना बढ़ गया? 15,000। 15 में से 5% की तो छूट ही है भाई, तो माइनस पांच परसेंट जो रिलैक्सेशन मिलेगा, तो रिलैक्सेशन किसका पांच परसेंट? जो पहले का था भाई, तो 60,000 का पांच परसेंट माइनस, पहले ये समझ में आया, पिछहत्तर साठ का था, पिछहत्तर पंद्रह, अब पांच परसेंट बढ़ता तो उसको छोड़ दो, तो पांच कहता है कि बियॉन्ड द फाइव परसेंट, तो बियॉन्ड का मतलब पांच परसेंट को और इसमें घटा दो, तो पांच परसेंट को मैं घटाऊं तो किस पे, साठ हजार पे माइनस करते हैं। चलो लेस बियॉन्ड, लेस बियॉन्ड आपका फाइव परसेंट, तो साठ हजार इंटू में फाइव परसेंट कितने आ गए, तीन हजार। यानी एक्चुअल देखा जाए तो बारह हजार रुपए है जिसके लिए लड़ाई है, पांच परसेंट छोड़ दो तो बारह हजार मैं कॉन्ट्रैक्टर, कॉन्ट्रैक्टर से बोलता ला भाई बारह हजार, लेकिन तब भी एक क्लॉज में मैंने लिख दिया कि जितना इसके बाद बढ़ेगा, जो बारह हजार मैं पूरे बारह नहीं ले रहा जी आपसे, कितने लोगे फिर सर? सर मैं सिर्फ इसका पच्चीस परसेंट लूंगा। तो देखो हमारा एक्सप्लेनेशन कितना मिला, हमारा कॉन्ट्रैक्ट प्राइस कितना इंक्रीज हुआ, कॉन्ट्रैक्ट प्राइस इंक्रीज हुआ बारह हजार इंटू में पच्चीस परसेंट यानी तीन हजार। अब समझ में आया? पहले भी करा था, जिसको पहले वाला समझ में आया भाई पहले वाला कर लो, ये वाला समझ आ रहा है ये कर लो, दोनों करा एक ही है, बस सोचने का तरीका अलग है, ठीक है। चलो मटेरियल पे हो गया। अब wages after increment, after increment कितने हैं हमारे, पचास हजार। बिफोर इंक्रीमेंट कैसे निकालोगे सर? सिंपल है ना, पचास हजार मल्टीप्लाई हंड्रेड डिवाइडेड बाय one twenty five, क्योंकि पच्चीस परसेंट जुड़ा हुआ है तो आ गया चालीस हजार। नेट कितना इंक्रीज हुआ, total increase sir, total increase हुआ ना हमारा दस हजार, तो दस हजार पूरे इसका पच्चीस नहीं, अभी इसमें से पांच परसेंट और रिलैक्सेशन मिलेगा, तो पांच परसेंट किसका, बेस का, लेस पांच परसेंट किसका, चालीस हजार का, तो पांच परसेंट। अब पांच बटे एक सौ पच्चीस, भाई ये तो कॉस्ट ही है ना, ये तो पहले वाला है, तो इस पे एक सौ पच्चीस नहीं लगाना, एक सौ पांच नहीं लगाना, तो पांच परसेंट निकाला तो दो हजार। समझ में आई बात? तो मुझे आठ हजार लेना चाहिए, लेकिन लॉ क्या कहता है कि भाई जितना बढ़ गया उसका पूरा मत लो, उसका पच्चीस परसेंट। तो मैं रिकवर कितना करूंगा यहाँ पे, यहाँ पे रिकवर करूंगा मैं आठ हजार का कितने percent, contract price increase wages के पॉइंट ऑफ व्यू से आठ हजार का बताओ पच्चीस परसेंट यानी दो हजार। तो टोटल इंक्रीमेंट कितना लगा, तीन हजार मटेरियल का ये लो मैंने इसे अलग से कर दिया, और 2000 वेजेस का। तो ये हो गया 3 मटेरियल और 2 वेजेस। बुक में थोड़ा शॉर्टकट कर रखा है, समझ में आई बात? चलो एक और शॉर्टकट बताना है, चलिए देखिए। <clears throat> मुझे पता है कि 20% चार्ज करना है मुझे, पहले इंक्रीमेंट डायरेक्ट 20%। देखो एक और शॉर्टकट, जिसको जो समझ में आए वो, ऐसा नहीं कि जो शॉर्टकट है वही करना है। सबसे पहले मैं मटेरियल पे, मटेरियल कितने का है 75,000, कितने परसेंट, 5% छोड़ के 20 ही तो चार्ज करना है, तो 20 डिवाइडेड बाई 125, ठीक है, 20 डिवाइडेड बाई 125, क्योंकि देखो 25% बढ़ा, 5 तो छोड़ ही दो, तो 20%, 20 125, इसका भी कितने परसेंट लूँगा 25%, ये बढ़ा हुआ प्राइस है, और इसका भी कितने लूँगा 25% लूँगा। तो अब कैलकुलेट करो फटाफट से, देखो मैं तो देखो सारे पॉइंट्स आपको बता देता हूँ और आपको जो अच्छा लगे आप वो फॉलो कर सकते हो, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। इंटू में 20 इंटू में 25, तो देखो ये आंसर डायरेक्टली आ गया हमारा 3000। यहाँ पे मैंने थोड़ा डिटेल करा, यहाँ शॉर्टकट, लेकिन इसके लिए पहले कॉन्सेप्ट तो समझना पड़ेगा ना आपको कि भाई 25% बढ़ गया, उसमें से 5 हटा दो, असली बढ़ा 20, असली 20 का 25 लेना है, तो असली बढ़ा 20 और उसका 25%। सेम ऐसे मैं कॉन्सेप्ट किस पे लगा सकता हूं, वेजेस पे। कितना बढ़ा भाई हमारा था कितने का, 50,000 का, 50,000 पे रिकवरी होगी मेरी 20% और 125, और इसका भी मैं लूँगा 25%। समझ में आई बात आपको? तो ये लो, ये भी आ गया आंसर 2000, आ गया ना 3000। तो देखो मैंने 3 तरीके से करा दिया आपको। अगर अब भी समझ में नहीं आ रहा तो बटन आपके हाथ में है, बार बार रिमाइंड करके देखो, जरूर आएगा समझ। 2,15,000, समझ गए, 2,15,000। चलिए देखते हैं, 2,15,000, 5,000, 25,000, 45,000, 2,90,000 टोटल। बहुत आसान कॉन्सेप्ट है और मैंने बहुत सारे बुक में ढूँढने की कोशिश करा, मुझे एक ही क्वेश्चन मिला इस टाइप का। टू सरप्लस, सरप्लस देखते हैं, माइनस एक लाख, माइनस पचास हजार, माइनस दस हजार, माइनस पचास हजार, अस्सी हजार आंसर आया। देखो जी सरप्लस, इस सरप्लस को बाय में लिख देंगे, बाय सरप्लस। सारा खेल इसमें 5,000 का था, 80,000। अब इसके ऊपर आप लगाओ, क्या फॉर्मेट अप्लाई करते हो। चलो मैं यहां कर देता हूं, यहां स्पेस है मेरे पास, ठीक है ना, यहां कर देता हूं मैं, स्पेस है मेरे पास, यहां करते हैं। कितने परसेंट कंप्लीशन, सबसे पहले मैं निकालूं परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन।
वेरी सिंपल, कैसे निकालोगे सर? वर्क सर्टिफाइड या टोटल वर्क कितना है हमारा? दो लाख पंद्रह हजार डिवाइडेड बाय सीपी, सीपी कितना है हमारा? पांच लाख इंटू में हंड्रेड। तो पचास से तो ऊपर पता ही चल गया, अब क्या मैं कर देता हूं फिर भी आपके लिए बताओ। आ, दो लाख पंद्रह हजार डिवाइडेड बाय पांच लाख, नहीं पचास से ऊपर नहीं गया, दो पंद्रह कंप्लीट हुआ, अच्छा पचास से ऊपर नहीं गया अभी, इंटू सौ, तिरतालीस percent, forty three percent work done. कौन सा फॉर्मूला लगेगा फोर्टी थ्री में बताइए जल्दी जल्दी, ढूंढ के बताओ, ढूंढ के बताओ क्या लगेगा? वन बाय थ्री। तो सीपीएल निकालने जा रहा हूं मैं, सीपीएल, सीपीएल कैसे निकालेंगे? One by three multiply eighty thousand multiply cash receive, question में पता है हमें डेढ़ लाख, और वर्क सर्टिफाइड भी पता है हमें दो लाख, ये पता है ना हम कैश बेसिस पे निकालते हैं। चलिए सॉल्व करिए, सबसे फास्ट आंसर निकालना है। अस्सी हजार divided by three divided by दो लाख इंटू में डेढ़ लाख, ये आ गया जी बीस हजार। कितने आ गए हमारे ये? बीस हजार सीपीएल। चलिए यहां लिख दें to W I P, sorry CPL, ये हमारा सीपीएल है। सीपीएल क्या है? बीस हजार और to W I P reserve, reserve कितने हमारे बचेंगे? साठ हजार। बताओ पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, मेरे हिसाब से तो लड्डू दे रखा है आपको, बस खाना है एग्जाम में जाके, ठीक है। तो एक बार आप नोट करिए, किसी को कोई डाउट है तो आप यूट्यूब पे कमेंट में भी पूछ सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर मैंने दे रखा है उस पर भी पूछ सकते हैं, और बाकी मैंने पूरा क्लियर कर दिया। दोबारा मैं बता देता हूँ एक्सक्लेमेशन क्लॉज क्या होता है। एक्सक्लेमेशन क्लॉज का मतलब होता है जब कॉन्ट्रैक्टर और कॉन्ट्रैक्टी कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं उस टाइम पे प्राइस को इंक्रीज कर दिए हो जाए तो उसके लिए एक प्रावधान, एक प्रोविजन बना लिया जाता है जिसको बोलते हैं हम एक्सक्लेमेशन क्लॉज, ऊपर उसको बोलते हैं हम एक्सक्लेमेशन क्लॉज, ठीक है। चलिए नोट करिए आप। हमारे इस वाले सर, हमारे इस वाले एग्जाम्पल में कितना था सर? हमारे इस वाले एग्जाम्पल में बोला था कि पांच परसेंट बढ़ जाएगा तो कोई समस्या नहीं है, पांच परसेंट के ऊपर बढ़ेगा तो मैं उसका चार्ज लूंगा, लेकिन सारा नहीं लूंगा, सिर्फ पच्चीस परसेंट लूंगा। चलिए अब नोट करिए।